नमस्कार, हाय, हेलो, सत श्री अकाल, सलाम। मेरा नाम है कावेंद्र चौहान। आज पश्चिमी उत्तर प्रदेश में हल्की फुल्की बूंदाबांदी के चलते तापमान में गिरावट देखने को मिली है और हवाएं भी ठंडी बह रही हैं। लेकिन अगर उत्तर प्रदेश की सियासत की हम बात करते हैं तो तापमान रोजाना चढ़ता ही जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि यहां पर चुनाव बढ़ते चले जा रहे हैं। डेट शीट आ चुकी है, एग्जाम की तारीखें आ चुकी हैं, रिजल्ट डिक्लेयर किस दिन होगा यह भी हर किसी को पता है। 10 मार्च को कई लोगों की किस्मत का पता निकलेगा। तो ऐसे में आज हम एक बार फिर आपके सामने आए हैं चर्चा करने के लिए कि इस वक्त हॉट टॉपिक ट्रेंडिंग क्या है। 2012 के अगर विधानसभा चुनावों को देखते हैं तो उस वक्त कोई वर्ग विशेष अगर मुद्दा था तो वो थे मुसलमान। 2017 की बात करें तो अगर कोई चीज, अगर ऐसी कोई बात जो मुद्दा थी तो वो थी विकास और मोदी मॉडल। लेकिन आज जब हम 2022 के मुआयने में खड़े हैं तब इस बार मुद्दा क्या है? इस बार मुद्दा है लड़कियां, बेटियां, बहुएं, महिलाएं। और वो क्यों है? क्योंकि उत्तर प्रदेश में एक बड़ी घटना घटी, हाथरस कांड, जब एक बेटी को रात के अंधेरे में जला दिया गया था, उसके शव को जलाया गया था। और ये तस्वीरें हर उजाले में हर तरफ खबर बनी और हर तरफ आज भी चर्चा का विषय बनती है। लेकिन उस वक्त उस घटना पर जो सबसे ज्यादा जिसने बातचीत की थी, चर्चा की थी, जो सबसे ज्यादा लाइमलाइट में रहा था, वो थी PriyankaGandhi। PriyankaGandhi को कौन नहीं जानता। इस देश की राजनीति में जिस परिवार की सबसे ज्यादा दखल रही उस परिवार से आती हैं PriyankaGandhi जी। PriyankaGandhi ने हाथरस कांड का पेटेंट ले लिया, लेकिन बीजेपी भी कम नहीं है। बीजेपी ने वहां पर भी कॉपीराइट क्लेम ले लिया। वो कैसे? क्योंकि PriyankaGandhi एक कैंपेन लेकर आई थी उत्तर प्रदेश में। PriyankaGandhi ने एंट्री की और एक कैंपेन लॉन्च किया जिसका नाम रखा लड़की हूं लड़ सकती हूं। इसका बाकायदा एक पोस्टर भी निकाला गया। इस पोस्टर में जो सबसे आगे जो लड़की नजर आ रही थी, जो दावा कर रही थी कि लड़की हूं लड़ सकती हूं, और PriyankaGandhi के कैंपेन का सबसे आगे खड़े होकर नेतृत्व कर रही थी, वही लड़की आज दरअसल बीजेपी के खेमे में जा चुकी है। मतलब बीजेपी ने कॉपीराइट क्लेम मार दिया। तो अब ऐसे में आज हम बात करेंगे उन महिलाओं की, उन लड़कियों की, उन बहुओं की, उन बेटियों की जो इस वक्त सियासत में सबसे ज्यादा चर्चा का विषय बनी हुई है। ऐसे में जब आप महिलाओं की, बेटियों की, बहुओं की बात करते हैं उत्तर प्रदेश की राजनीति के परिप्रेक्ष्य से, कॉन्टेक्स्ट से, तो चार नाम जो सबसे ज्यादा निकलकर सामने आते हैं, जहां तक मेरी समझ है उसके हिसाब से, PriyankaGandhi जी, aparna yadav, डिंपल यादव और sanghmitra maurya। तो सबसे पहले चर्चा की शुरुआत करेंगे सबसे बड़े चेहरे के साथ, वो है PriyankaGandhi जी। PriyankaGandhi जी के बारे में एक बात मैं आज करना चाहता हूं। PriyankaGandhi ने अभी हाल फिलहाल हुई एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब उनसे पूछा गया कि उत्तर प्रदेश में कांग्रेस का सीएम चेहरा कौन है, तब उन्होंने जानते हैं क्या कहा? उन्होंने कहा कि मेरे चेहरे के अलावा और कौन सा चेहरा आपको नजर आ रहा है।
यह बहुत बड़ी घटना है, यह महज एक स्टेटमेंट नहीं है, यह बहुत बड़ी घटना है। वो यूं है क्योंकि प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश कांग्रेस की सिर्फ महासचिव हैं, सिर्फ महासचिव। क्या किसी और प्रदेश के महासचिव में इतनी हिम्मत हो सकती है कि वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इस बात को रख सके? जरा ध्यान से सोचिए, किसी और महासचिव की इतनी हिम्मत हो सकती है कि वो खुद ही को सीएम का कैंडिडेट डिक्लेयर कर दे? हो सकती है? बिल्कुल नहीं हो सकती। क्या हमने मध्य प्रदेश के चुनाव नहीं देखे? क्या हमने राजस्थान विधानसभा के चुनाव नहीं देखे, जहां पर राजस्थान में सचिन पायलट ने दिन रात एक कर मेहनत करी, महासचिव थे, फेस थे, सबसे आगे लड़ते रहे, वसुंधरा राजे के खिलाफ सबसे आगे नजर आए। वहीं दूसरी तरफ मध्य प्रदेश चलते हैं, जहां पर ज्योतिरादित्य सिंधिया ने सबसे आगे मोर्चाबंदी कर लड़ाई लड़ी, सबसे आगे लड़ते हुए नजर आए, महासचिव थे, सबसे आगे लड़े। लेकिन बाद में सचिन पायलट हो या फिर ज्योतिरादित्य सिंधिया हो, दिल्ली से फरमान जारी किया गया और दोनों ही को, दोनों लोगों को मुख्यमंत्री नहीं बनाया गया। तो ऐसे में अब ज्योतिरादित्य सिंधिया तो नाराज होकर इस खेमे में आ गए, बीजेपी में आ गए, और सचिन पायलट के लिए आती ही रहती हैं खबरें, हर दूसरे महीने में खबर आती है कि सचिन पायलट अब पार्टी से नाराज हैं, कभी भी इस खेमे में जा सकते हैं। यह बात मैं इसलिए आज उठा रहा हूं कि प्रियंका गांधी सिर्फ एक महासचिव हैं, सिर्फ कांग्रेस पार्टी के उत्तर प्रदेश की वो महासचिव है, लेकिन भरे मंच से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान वो इतना कह गई कि कैंडिडेट कौन है आप समझ सकते हैं, सीएम का फेस कौन है आप समझ सकते हैं। ये क्यों है? ये दरअसल इसलिए है क्योंकि एक कहावत को यथार्थ करता है। वो कहावत क्या है ना कि सैया भय कोतवाल तो डर काहे का। अब भाई कांग्रेस पार्टी ही जब एक परिवार से चल रही हो, जब भाई उस पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष रह चुका हो, माताजी आज भी उस पार्टी की संरक्षक हो, तो बेटी को किसका डर है? बेटी ने भरी प्रेस कॉन्फ्रेंस से बोल दिया कि मैं खुद सीएम का फेस हूं। मतलब एक महासचिव खुद ही डिसाइड कर लेता है कि वही सीएम का फेस है। ये देख रहे हैं आप कितनी पावर देता है, कितनी ताकत देता है कि आपका परिवार ही दरअसल अगर पार्टी हो तो आप कोई भी निर्णय स्वयं ही ले सकते हैं। बाकी बातों के लिए आप कुछ भी कह सकते हैं कि हमारी पार्टी का जो शीर्ष नेतृत्व है वो फैसले लेगा, आला कमान फैसले लेगा, लेकिन सच्चाई जमीनी यही है कि प्रियंका गांधी स्वयं जो चाहेंगी वही होगा, क्योंकि पार्टी जो दरअसल है वो एक परिवार नहीं है बल्कि एक परिवार ही पार्टी है। यह सच्चाई है। अब थोड़ा आगे चलते हैं, कदम ताल करते हुए आगे चलते हैं। इस वक्त एक चर्चा बड़ी आम है कि बीजेपी के खेमे में मुलायम की बहू का क्या काम है। अब सोचिए आप, जैसे ही स्वामी प्रसाद मौर्य बीजेपी को छोड़कर Samajwadi Party में जाते हैं तो हर तरफ चर्चा होने लगी कि बीजेपी से तो भागम भाग हो रही है, Samajwadi Party को सब ज्वाइन करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन आज हम आपको बताते हैं कि बीजेपी ने aparna yadav को जो अपनी पार्टी में शामिल कराया है, इसका बीजेपी को फायदा होगा, Samajwadi Party को क्या नुकसान होगा या नहीं होगा। तो मैं आपको बताता हूं कि Samajwadi Party का नुकसान हो या ना हो, लेकिन बीजेपी का फायदा जरूर होगा। इसको फायदा कैसे होगा? फायदा सियासी तौर पर अगर देखें तो कुछ भी नहीं है, लेकिन हां, एक नैरेटिव सेट करने के लिए बहुत बड़ा फायदा होगा। मैं आपको समझाता हूं कैसे। <clears throat> aparna yadav, aparna yadav की राजनीतिक पहचान, राजनीतिक पृष्ठभूमि क्या है, ये सिर्फ नाम से ही आप पता कर सकते हैं। जैसे ही मैंने aparna yadav का जिक्र किया, आपको कोई भी ऐसा इलेक्शन का, चुनाव प्रचार का कोई भी ऐसी तस्वीर आपके सामने नहीं आई होगी, कोई भी रैली नहीं आया होगा, कोई भी रैला नहीं आया होगा, कोई भी उनका बहुत हार्ड हिटिंग स्टेटमेंट सामने नहीं आया होगा, कुछ भी सामने पता क्या आया होगा आपके सामने? ये आया होगा कि ये तो mulayam singh yadav की बहू है जी, बस यही उनकी राजनीतिक पहचान है, यही उनकी राजनीतिक आज तक जो उनकी पृष्ठभूमि है वो यही है कि वो mulayam singh yadav की बहू है। तो ऐसे में बीजेपी ने जब उनको अपने खेमे में लिया है तो ऐसा नहीं है कि वो बहुत सारा लगेज लेकर, मतलब बहुत सारे विधायकों को लेकर या बहुत एक बड़ा जनसमूह लेकर, बहुत सारे लोगों को लेकर बीजेपी में आई, बिल्कुल नहीं, क्योंकि वो तो खुद दरअसल Samajwadi Party में टिकट के लिए जद्दोजहद कर रही थी। 2017 में टिकट मिला भी था, लेकिन आज तक नाराजगी जताती हैं कि उनको पहली बार जो टिकट दिया गया वो ऐसी जगह से दिया गया जहां लगभग हार तय थी, मतलब लखनऊ कैंट। तो ऐसे में लखनऊ कैंट से उनके सामने कौन था? रीता, रीता बहुगुणा जोशी, वो उनके सामने थी, जो कि एक मजबूत कद्दावर नेता है। तो ऐसे में वो आज तक इस बात की नाखुशी जाहिर करती हैं कि उनको एक ऐसी जगह से टिकट दिया गया जहां से हार दरअसल निश्चित ही थी। आज वो बीजेपी के खेमे में है। बीजेपी इसको कैसे भुना रही है आप समझ रहे हैं? बीजेपी इसको ऐसे भुना रही है कि जैसे mulayam singh yadav का परिवार ही अब उनके यहां शामिल हो रहा है। परिवारवाद पर बड़ी चोट कर रही है बीजेपी। बीजेपी के नेता स्वतंत्र देव सिंह की बात करूं या फिर मैं केशव प्रसाद मौर्य की बात करूं, केशव प्रसाद मौर्य ने तो एक ट्वीट भी किया था कि mulayam singh yadav जी की पुत्र वधू का बीजेपी में बहुत स्वागत है। इस बात को समझे आप, वो स्वागत aparna yadav का नहीं कर रहे हैं, वो स्वागत aparna yadav के साथ कोई भी अगर आ रहा है, जनसमूह आ रहे हैं, समर्थक आ रहे हैं, उनका स्वागत नहीं हो रहा, स्वागत हो रहा है mulayam singh yadav जी की बहू का। समझे, ये वैसा ही है जैसा बीजेपी आज तक मेनका गांधी और वरुण गांधी को भुनाती आ रही है। मेनका गांधी और वरुण गांधी का बीजेपी इस्तेमाल करती है किस तौर पर कि देखिए कांग्रेस के परिवार के लोग आज भी हमारे साथ हैं। ऐसा हमने पिछले चुनावों में भी देखा था 2019 में, जब कहा गया था कि एक ही व्यक्ति को टिकट मिल सकता है, या तो मेनका गांधी टिकट ले जाएंगे या वरुण गांधी टिकट ले जाएंगे। लेकिन मेनका गांधी ने बाकायदा इसको इस्तेमाल किया, उनकी संघ में जितनी जान पहचान है उसका इस्तेमाल करते हुए उन्होंने अदला बदली करी और टिकट बेटे को भी मिला, टिकट मां को भी मिला। और यही बात थी, या तो कोई डील हुई होगी अंदर खाने, कि वरुण गांधी ने 2019 के चुनावों के दौरान एक बात कही थी, याद है? वरुण गांधी ने कहा था कि बहुत से प्रधानमंत्री आए, मेरे परिवार के लोग प्रधानमंत्री बने, लेकिन आज तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जैसा कोई प्रधानमंत्री नहीं बना। ये स्टेटमेंट बहुत कुछ समेटे था अपने आप में, क्योंकि वो दरअसल खुद उनके परिवार के जो लोग, मसलन राजीव गांधी की बात करूं, इंदिरा गांधी की बात करूं, जवाहरलाल नेहरू की बात करूं, सब इन्हीं के परिवार के हैं। वो कह रहे हैं कि मेरे परिवार के जो लोग प्रधानमंत्री बने उनमें इतना, इतनी क्षमतावान नहीं थे जितने आज प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं।
समझे आप? शायद यही वजह रही होगी, शायद ये डीलिंग भी हुई होगी, क्योंकि यही चीज एक नैरेटिव सेट करती है कि देखिए कांग्रेस का इतने कांग्रेस परिवार, जो एक परिवार है गांधी परिवार, उन्हीं का बेटा आज कह रहा है कि मेरे परिवार के लोगों में इतनी क्षमता नहीं थी जो प्रधानमंत्री रहे, जितनी क्षमता दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी में देखने को मिलती है। तो शायद ऐसा ही इस्तेमाल अब aparna yadav का भी हो सकता है, लेकिन एक पेंच फंसता हुआ नजर आएगा। आपको बताता हूं कैसे। aparna yadav हैं कौन, पहले इसको समझते हैं। aparna yadav mulayam singh yadav की जो दूसरी शादी हुई थी, साधना गुप्ता, उनके बेटे प्रतीक यादव उनकी वाइफ है, उनकी वधू है, मतलब उनकी बीवी है। अब समझिए, साधना गुप्ता हमेशा से चाहती थी कि उनके बेटे प्रतीक जो यादव है, प्रतीक यादव, वो राजनीति में आए, सक्रिय राजनीति में आए। लेकिन प्रतीक यादव को क्या भाया? उनको भाया जिम, कसरत और रियल एस्टेट। वो उसी से खुश हैं, महंगी कारों के शौकीन हैं, उसी से वो खुश हैं। लेकिन उनकी पत्नी aparna yadav वो हमेशा से समाज सेवा के कार्यों में लगी रही, हमेशा से वो, इससे पहले भी खैर वो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ अपना एक नरम रुख, नरम रवैया रखती रही हैं। लेकिन अब वो बीजेपी के साथ है, तो बीजेपी उनका इस्तेमाल सिर्फ इस तौर पर करेगी, सिर्फ एक नए माइंडसेट बनाने में, सिर्फ एक नैरेटिव सेट करने में कि देखिए परिवारवाद पर बड़ी चोट है उनके परिवार की, मतलब mulayam singh yadav पर डायरेक्ट अटैक है ये कि mulayam singh yadav की बहू अब हमारी पार्टी में है। हो गया बस। अब आते हैं तीसरी कहानी पर। तीसरी कहानी है डिंपल यादव। अब डिंपल यादव आज चर्चा का विषय कैसे बनी, जबकि वो तो कुछ बोल भी नहीं रही है, कोई स्टेटमेंट भी नहीं है, लेकिन वो इसलिए है क्योंकि अब बीजेपी के खेमे के जो लोग हैं वो बार-बार ये चीज दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए aparna yadav और डिंपल यादव दोनों एक ही खानदान की बहू हैं, लेकिन aparna yadav राष्ट्रवादी मानसिकता वाली एक बहू है और डिंपल यादव महज वो कुछ नहीं है, वो सिर्फ akhilesh yadav की बीवी है। aparna yadav के साथ <clears throat> वैसा ही भेदभाव किया है aparna yadav और डिंपल यादव के साथ mulayam singh yadav ने सिंपल और स्ट्रेट कहूं तो वही भेदभाव किया है जो कि mulayam singh yadav ने अपने बेटे और अपने भाई के साथ किया। आज से कुछ समय पहले की बात करूं तो जहां पर आज शिवपाल सिंह यादव खड़े थे वहीं पर aparna yadav खड़ी थी और दोनों एक दूसरे के साथ काफी तालमेल बनाते हुए दिख रहे थे। लेकिन चूंकि अब akhilesh yadav खुद पहुंचे शिवपाल सिंह यादव के घर पर, उनको मनाकर अपनी पार्टी में ले आए हैं। लेकिन aparna yadav अब बीजेपी में है और इनका बखूबी इस्तेमाल करेगी बीजेपी। किस तौर पर? एक नैरेटिव सेट करने में कि mulayam singh yadav की बहू अब बीजेपी में है। बस इतनी सी कहानी है। अब आगे बढ़ते हैं। तो डिंपल यादव की मैं बात कर रहा था। डिंपल यादव को लेकर आज उनको जबरदस्ती घसीटा जा रहा है, बीजेपी वाले जबरदस्ती उनको घसीट रहे हैं और ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि देखिए aparna yadav एक है, उनको बकायदा उनकी वो फोटोज ट्वीट की जा रही है जिसमें वो बकायदा सिंदूर लगाए हैं, बिंदी लगाए हैं और कहीं तिलक लगाए हुए हैं, और ये दिखाया जा रहा है कि देखिए हिंदू धर्म की कितनी हितैषी है, ये तो बिष्ट हैं, ये आज भी अपनी संस्कृति से जुड़ी हैं, आज भी राष्ट्रवादी बात करती हैं। लेकिन डिंपल यादव वो कुछ नहीं है। लेकिन ये भी बात जग जाहिर है कि aparna yadav जितनी जद्दोजहद करती रही Samajwadi Party में टिकट के लिए, अपनी बात को आगे रखने के लिए, उतनी कभी भी डिंपल यादव को नहीं करनी पड़ी, क्योंकि डिंपल यादव के तो खुद पति, वो तो मुख्यमंत्री रहे और आज Samajwadi Party के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं।
तो डिंपल यादव के लिए चीजें उतनी मुश्किलात नहीं रही जितनी aparna yadav के लिए रही। अब बढ़ते हैं एक और कहानी के आगे, अब एक और चेहरे के आगे, वो है sanghmitra maurya, बदायूं से सांसद हैं। sanghmitra maurya दरअसल इसलिए चर्चा में है क्योंकि sanghmitra maurya ने अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के जो उनके यहाँ के जो लोग हैं, उनकी संसद के जो लोग हैं, उनकी लोकसभा क्षेत्र के जो लोग हैं, उनको कंफ्यूज कर दिया है। कंफ्यूज कैसे किया है? कंफ्यूज ऐसे किया है। अगर बदायूं की मैं बात करूं, बदायूं जिले की जब हम चर्चा करेंगे तो बदायूं में जो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, आज जब उनसे बातचीत करते हैं और पूछते हैं कि क्या sanghmitra maurya एक प्रभावी सांसद साबित होती हैं, 2024 में अगर वो दोबारा सामने आएंगी तो उनको देंगे, तो वो खुद कंफ्यूज हैं, उनको खुद समझ नहीं आ रहा कि कहना क्या है। क्यों कंफ्यूज, मैं बताता हूं। कंफ्यूज इसलिए है क्योंकि sanghmitra maurya ने कुछ दिनों पहले अपने फेसबुक आईडी से एक पोस्ट किया था। उस पोस्ट में उन्होंने लिखा कि दूसरी पार्टी से जब कोई बहू आती है तो उसको सम्मान किया जाता है, उसका सम्मान होता है, उस पर जरा भी शंका नहीं जाहिर की जाती, उससे नहीं पूछा जाता कि आप यहां आ रही हैं तो क्या वोट आपका बीजेपी के साथ आएगा, बिल्कुल शंका नहीं की जाती। लेकिन जब एक पिता दूसरी पार्टी में जाता है तो उसकी बेटी पर शंका जाहिर की जाती है, उसकी बेटी से बार-बार बार-बार सवाल किए जाते हैं। इस ट्वीट का मतलब आप समझे, इस पोस्ट का आप मतलब समझ रहे हैं। इस पोस्ट का मतलब यह है कि sanghmitra maurya ये कहना चाह रही हैं कि aparna yadav जब Samajwadi Party को टाटा बाय बाय कर कर जब वो बीजेपी में आई तब उनका स्वागत किया गया, उनका सत्कार किया गया, उनके बारे में तारीफों में उनके कसीदे गढ़े गए। लेकिन जब sanghmitra maurya के पिताजी यानी स्वामी प्रसाद मौर्य जब बीजेपी छोड़कर Samajwadi Party में गए तब sanghmitra maurya पर ही कीचड़ उछाला जाने लगा। यह चर्चा होने लगी कि आप कब जाएंगे, आप कब जा रही हैं, आप कब जा रही हैं, और उनको लेकर बार-बार यह टीका टिप्पणी की जा रही है कि दरअसल वो यहां सुरक्षित हैं इसलिए यहां पर हैं, बाकी पिताजी तो वहां चले गए। उनकी बात भी सही है, उनकी बात भी जाहिर सी बात है कि ठीक हो सकती है अपनी जगह पर, लेकिन पार्टी कार्यकर्ता जो है, जो बीजेपी के कार्यकर्ता हैं, वो खासा कंफ्यूज है। कंफ्यूज इसलिए हो रहे हैं, आप समझिए। sanghmitra maurya ने जब स्वामी प्रसाद मौर्य Samajwadi Party में शामिल हुए तो उससे पहले एक बात कही थी। sanghmitra maurya ने कहा था कि उन्होंने पार्टी के पदों से इस्तीफा दिया है, बीजेपी को छोड़ा नहीं है, ना ही Samajwadi Party को पकड़ा है। तो इस बात को क्लियर कर देते हैं। लेकिन अब तो स्वामी प्रसाद मौर्य Samajwadi Party में शामिल हो गए, तो आज वो कह रही हैं कि मैं कहीं नहीं जाऊंगी, लेकिन लोग एक बार बार कह रहे हैं कि 2024 से जैसी पास आएगा ना तो ये किसी और पार्टी में जा सकती है। तो आज हम इसी बात पर चर्चा कर रहे थे कि कैसे आज महिलाएं, बेटियां, लड़कियां, बहुएं आज सबसे ज्यादा यू नो ट्रेंडिंग टॉपिक बनी हुई है यूपी की सियासत का, और इसको बल देती हैं priyankaGandhi। तो priyankaGandhi आई थी उत्तर प्रदेश में सियासत करने, और आते ही उन्होंने सबसे पहले हाथरस जो कांड हुआ था उसको हाईजैक किया, उसका पेटेंट अपने नाम कर लिया, लड़की हूं लड़ सकती हूं का नारा दिया। लेकिन बीजेपी कम नहीं, बीजेपी ने क्या किया, कॉपीराइट क्लेम कर दिया। उनकी जो पोस्टर गर्ल थी उन्हीं को अपनी पार्टी में ले आए।
तो ऐसे में ये तो सियासत है, सियासत यूं ही चलती रहेगी, लेकिन जैसे जैसे चुनाव बढ़ेगा, फर्स्ट फेज क्लियर होगा, सेकंड फेज क्लियर होगा, थर्ड फेज क्लियर होगा, इसके बाद जब 10 मार्च आएगी तब कहानी असलियत बयां करेगी कि आखिर हुआ क्या, आखिर क्या कुछ था जो दिखता रहा, समझते रहे। लेकिन एक और बात याद रखिएगा कि सियासत जिस तरह से आगे बढ़ रही है उसमें आप ये जरूर खंगालने की कोशिश कीजिएगा कि क्या आपके मुद्दों पर बात हो रही है, क्या 5 साल जिन मुद्दों को लेकर आप रोते हैं क्या आज उन मुद्दों पर बात हो रही है, या आज उन मुद्दों पर बात हो रही है जो नेता खुद गढ़ते हैं, खुद बनाते हैं और आज आप उन मुद्दों को लेकर जमीन पर लड़ रहे हैं। फिलहाल के लिए शुक्रिया।